कि अभी तक हमने कितना महिना है सो इस्टोल्मेंट डाला है और कितना महिने का चेक बॉन्स हुए हैं प्रैबेट फैनेंस वाले गुप्त बातों को नहीं सेयर करते वो सारे एमांट जब तक आप नहीं देंगे अनोसी आपको नहीं मिलेगा अभी सुबह के दस बजा है और अज काम पे नहीं जा रहे हैं और चुति लिये रखे हैं प्रोपर मेरा काम नहीं है लेकिन मेरा ही काम कह सकते हैं, जो केमरे के पीछे हैं, वो बिनोद्जी है, देखे गाउ में इनवर्टर नहीं मिलता है, लेने के लिए 30 किलो मीटर जाना पड़ता है, इतना बड़ा गाड़ी लेके जा रहे हैं, इनवर्टर लेने, एक, दो, तीन, चार इनवर्टर खड़त है का पता नहीं, ये गाड़ी दो पाई भी जिनी, चालो निकलो तो हम लोग भी आते हैं, फिर कोल करते हैं, महिंद्रा बोलेरो पिक अप है, जो डल्ला गाड़ी होती है, जिसमें हम कोई समान लॉड करके इधर उधर ट्रांसपर्ट करते हैं, कमर्सियल यूज के लिए, तो वो गाड़ी है, सो 2020 में हम खेर दे हैं, और जो फर्स्ट ओनर है, वो 2019 में खेर दा था, उसका किस्त तो चल ही रहा था, तो हमने उसके साथ सेटलमेंट कर लिया, उस ओनर के साथ में कि बाकी का जितना भी किस्त है, एक साल यानि बारा महिना, तेरह महिना एक्चुली मूद दे चुका था, तेरह महिना, बात जो इमाई होगा, वो मैं दूंगा, और बदले में हमसे वो एक लाख रूपया गाड़ी को जो डॉन पेमेंट किया होगा, उसके चलते हमको देना पड़ा था, एक लाख रूपया दिये थे, और बाकी का किस्त हम स्विकार कर लिये थे, कि हम देंगे, कोट में जब एग्रिमेंट हुआ तो उसमें भी है, तो उसको अपडेट करना प पोजिट कर देते हैं, लोन अभी भी उसी के नाम पर है, तो रिष्टा काफी अच्छा होने के बावजुद भी इतना दिन दो सल चला, अब जो फर्स्ट ओनर हमको रिक्वेस्ट किये कि सेकेंड ओनर जी आप आईए और हैसो लोन अपने नाम पर कर लिजे, इसलिए आज जा रहे हैं, जो लोन प्रोवाइडर कंपनी है, वो बात हुई है, वो बोले हैं कि लोन आपके नाम पर ट्रांसफर हो जाएगा, पीछे देख सकते हैं कि यह एक पठार है, हम लोग गाव में इसको टूंगरी बोलते हैं, और इसका पुराना नाम जो है मकोनी टूंगरी अब यह डाकेटी टूंगरी हो गया है, मतब डाकेटी मोड हो गया है, यहाँ पर एक मोड है, इसको डाकेटी मोड लोग बोलते हैं, इसकी वज़ा है कि काफी सालों पहले जब गाव में किसी तरह का कोई सुविधाय उपलब नहीं थी, लोग रासन पानी के लिए सहरों त होता था ना, ट्रेक्टर में जाते थे माल को लाने के लिए, तो क्या था कि सुक्रुवार का दिन ठिक्स होता था सभी बैपारियों का, तो यहाँ पर एक दिन ऐसा हुआ, कि कुछ जो है डाकेट, चोर आप जिसको कहें, यहाँ पर ताक में बैठे थे और सारे बैपारियो कि तिस पैटिस साल तो हो ही गया होगा, तब से इस जगह को जो है, डाकेटी मोड बोलते हैं, इस मोड को, रामगार आच चुके है, और यह जो बीरिन है, चोला मंडलम इंवेस्टमेंट और साइनेंस कमपनी, यहाँ पर गए थे, लेकिन यहाँ लोन में काफी ओल है, आप यहाँ से तीन किलोमीटर हम लोग का घर वापस लोटते हुए बचा है, और आसपास इस तरह का व्यू है, काफी खुबसूरत भीव है, और हम लोगों का काम तो हुआ नहीं, मैंने आप लोगों को बताया था कि बहुत ही ओल जोल है, जो लोन की बात हम लोग बात कर रहे थ तो अभी पानी बरसना चालू हो गया है, थोड़ा थोड़ा पतार के अंदर बेचते हैं और आपको दिखाते हैं कि एक्च्वल में हुआ क्या है, उन्होंने सबसे पहले तो कहा कि आपका लोन ट्रांसपर हो जाएगा आपके नाम से, लेकिन इसमें एक कैच है, हम लोगों लगेगा और बोडी इंसोरेंस के नाम पर बावन सो चबविस रुपेया, जो मेंडेटरी है, आपको लेना ही लेना है, तो बारह हजार शेसो शियालिस रुपेया, वो बोल रहे थे कि आपको लगेगा, और 7.5 परसेंट का पर मन्त का इंट्रेस्ट रेट लगेगा, दो ल 92 परसेंट का, 8,250 रुपेये का, पर EMI जो है महिने का वो बता रहे थे, जो कि इंट्रेस्ट रेट आ रहा था 47,500 रुपेया, और कूल मिला करके 2,27,000 हमारा ड्यू है, जो कि अभी जो EMI करता है 13,900 रुपेया, पुराना जो लोन है, वो 6.5 परसेंट पर है, जिसके नाम प पर बचा हुआ है, 17 महिना का किस्त बचा हुआ है, 17 महिना और हमको गाड़ी का किस्त देना है, हमने यह सोच के पास गया था, कि अब यह लोन, फस्ट हैंड ओनर से हट करके, हम मेरे पास आजाए, के पास लोन कंभट हो जाए, और हमारा एकाउंट से EMI कट आ जाए, इस प 600 प्रोसेसिंग चार्ज जो इंसूरेंस इंक्लूड है, और चोहतर सो जो प्रोसेसिंग चार्ज है, हाँ, लोन का, इसके अलावा, अगर हमको है, सो जो प्रिंस्पल वेल्यू है, दो लाग सताई साजार, उसका इंट्रेस्ट पचास अजार के लंसम बोला, हने वो लगेग और इतना दिन में जो ओडी जुडा हुआ है, कभी-कभी चेक बांस हो अगरा हुआ, लगबग एक लाग का एक्स्ट्रा हमको इंवेस्टमेंट था, तो फैनली हमने डिसाइड किया, फर्स्ट ओनर के साथ में, कि जिसके नाम पर लोन है, उसी के नाम पर रहने दे, और उस सबस्टमेंट था, तो इनका सिवील स्कोर थोड़ा सा इमप्रूब हो जाता है, तो खयर चलिए वह बाद की बात है, शीवील स्कोर को बाद में भी इंप्रूब कीया जा सकता है, अभी तक हमने कितना महिना है सो इंटमेंट ड़ा है, और कितना महिने का चेक बंस हुए है लोन को ट्रांसपर ना करें नहीं, तो आप ही को नुपसान है? जो फर्स्ट ओनर और आपके बिच में रिस्ता किस तरह से, अगर भरोसा है, तो फिर कोई दिकत नहीं है, तो हम लोगों ने फर्स्ट ओनर से बात किया, बोला कि मुझे कोई दिकत नहीं है. लोन खतम हो जाएगा अभी भी लोन आप ये जो प्राइबेट फिनांस वाले हैं उनके चकर में नहीं पड़ना है सबसे बेस्ट ऑप्सन है आप किसी सरकारी या गर्रमेंट एफलियेट बैंक को पकड़िए प्राइबेट फैनेंस वाले गुप्त बातों को नहीं सेर करते हैं नहीं करते हैं जैसे फैनेंस का स्टाफ हो चाहें फैनेंस का मनेजर हो कोई नहीं बताते हैं लेकिन आज हम आप लोग को विदायत देते हैं अगर आप हैसो डायरेक्ट इयमाई को बाइहेंड जमा करते हैं तो वह गलती ना करें किूँकि जो एकांट उसमें डाला हुआ है उस लोन पर कि किस एकांट से पैसा कटना है और इस एमाई कटने के महिने में अगर उस एकांट में पैसा न मिला और हम जाकर बाइहंड जमा कियें तो उसमें चेक बॉन्स का option आता है और साड़े 800 रूपिया का हैसो penalty लगता है जो आपको नहीं पता चलेगा और लास्ट में जब आप हैसो उसमें पुरा लोन कंप्लीट हो जाएगा लेना चाहिएगा तो यही आपको हमने दिखाया कि हैसो चेक बॉन्स का आता है यहां पर हैसो option दिखाते हैं आपको यहां पर दिखाया है जब जब चेक बॉन्स का देखे एक दो तीन चार यह चेक बॉन्स वाले हैं इस सब में साड़े 800-800 करके जो कटे एमाउंट जमा होंगे किरियट होंगे वह सारे एमाउंट जब तक आप नहीं देंगे अनोसी आपको नहीं मिलेगा लिकिन जो ओडी हुआ 830 रुपया हमको एनोसी के वक्त वह 830 लेके ही रहेगा और इंट्रेस्ट लेगा वह जितना लेट हो जाएगा इसलिए बाहेंड एकदम जमा करने का कोशिश नहीं करें बाई एकाउंट ही देने का परियास करें तो यह देखिए और काफी सारा इंफोर्मेशन आपको मिल होगा अगर आप किसी फर्स्ट ओनर से सेकेंड हेंड गाली खरीते हैं और अगर वो यह माई चल रही है पूरा उसका जो लोन है कंप्लीट नहीं हुआ है तो क्या प्रोसेस है और क्या डिकत आ सकती है सारा इंफोर्मेशन आपको मिल गया होगा और बाहर देखिए कि इस त है घर नहीं हो भ हो तुल कर होगा घर रहर नहीं है पकि त επ안र करी रहर एक जनर से सकत्ति हो कि वह नहीं है एन्द करики बहाँ मिल रहरे से सेवार चारा ज्यकर प्होरोर्मेशन awards